हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब? ठीक है, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो इस वीडियो में हम बात करते हैं राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी B.Ed 1st year student के जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं, यानी कि जो सेकंड पेपर है psychology of learning and development, इसके सिलेबस के बारे में, अधिगम एवं विकास के मनोविज्ञान, इसकी सिलेबस क्या है, इसके अंदर क्या-क्या चैप्टर्स हमें पढ़ने हैं, क्या-क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं, कितने यूनिट्स हैं, कितने लेसन हैं, इस चीज़ के बारे में हम बात करते हैं। तो इसमें टोटल पाँच यूनिट, ये जो पूरा सब्जेक्ट है ना, ये पूरा जो सिलेबस है वो टोटल पाँच यूनिट में डिवाइड है। ठीक है, तो शुरू करते हैं पहले यूनिट से। पहले यूनिट का नाम है वृद्धि एवं विकास का मनोविज्ञान। वृद्धि यानी कि आपका ग्रोथ और विकास यानी कि आपका डेवलपमेंट। तो पहले यूनिट का नाम है psychology of growth and development, ये पहला यूनिट है। इसके अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है, इसके अंदर हमें पढ़ना है पढ़ना है शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ एवं पद्धति, meaning and method of educational psychology. Guys, ये जो टॉपिक है ना, एजुकेशनल साइकोलॉजी, शिक्षा मनोविज्ञान, ये बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक पिक्चर शेयर करो, इसको ध्यान से देखो। इसमें कहा गया है कि जैसे एक बायोलॉजी इंपॉर्टेंट होता है ना डॉक्टर्स के लिए, वैसे ये शिक्षा मनोविज्ञान एजुकेशनल साइकोलॉजी इंपॉर्टेंट होता है टीचर्स के लिए। यानी कि बिना बायोलॉजी पढ़े कोई डॉक्टर नहीं बन सकता, उसी तरह बिना फिजिकल एजुकेशन पढ़े टीचर नहीं बन सकता। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है, हमें इसे ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। ओके, सो पहले यूनिट में दूसरा टॉपिक है बालक के विकास में वंशानुक्रम एवं वातावरण का महत्व, importance of heredity and environment in child development, ये दूसरा है। तीसरे टॉपिक का नाम है अधिगमकर्ता के विकास की अवस्थागत विशेषता, developmental stage wise characteristics of learner. Okay, जो चौथा टॉपिक पढ़ना है संवेगात्मक एवं संज्ञानात्मक विकास, यानी कि यानी कि इमोशनल एवं कॉग्निटिव डेवलपमेंट। इस यूनिट का जो लास्ट टॉपिक है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, theory of cognitive development, Jean पियाजो, इन्होंने एक थ्योरी दी थी, उस थ्योरी के बारे में पढ़ना है। ठीक है, तो ये था हमारा पहला यूनिट। चलिए देखते हैं कि दूसरे यूनिट में हमें क्या पढ़ना है, यानी कि दूसरी इकाई में हमें क्या पढ़ना है। ओके ओके दोस्तों, तो बात करते हैं सेकंड यूनिट यानी कि इकाई दो की। इकाई दो में सिलेबस में टोटल चार पॉइंट्स मेंशन है, चार टॉपिक्स मेंशन है, इसके बारे में हमें पढ़ना है। पहले तो सेकंड यूनिट का नाम क्या है? सेकंड यूनिट का नाम है अधिगम एवं अभिप्रेरणा, यानी कि लर्निंग एवं एंड मोटिवेशंस। तो इस टॉपिक्स में हमें पढ़ना है लर्निंग के बारे में और मोटिवेशंस के बारे में, यानी कि जब हम टीचर बनेंगे और हम बच्चों को पढ़ा रहे होंगे तो हमें उन्हें कैसे मोटिवेट्स करना है, कैसे उन्हें पढ़ाना है, तो इसके बारे में हमें पढ़ना है इस यूनिट में। अधिगम की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ लर्निंग, यानी कि लर्निंग कहते किसको है, लर्निंग होता क्या है, इसके बारे में अवधारणाएं क्या है, हमें ये पढ़ना है। ओके, दूसरा टॉपिक है अधिगम के सिद्धांत, थियरी ऑफ लर्निंग। कुछ कुछ साइकोलॉजिस्ट रहे जैसे कि थॉर्नडाइक, पावलोव, स्किनर, ये कुछ साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने कुछ थ्योरी दी है, किसके बारे में, लर्निंग के बारे में, यानी कि अधिगम के बारे में कुछ थ्योरी दी है, कुछ आ, सिद्धांत दिए हैं, तो उसके बारे में हमें पढ़ना है। इस यूनिट के तीसरा टॉपिक है प्रभावशाली अधिगम के तत्व कारक, फैक्टर इफेक्टिंग लर्निंग।
Theory of transfer of learning. इस यूनिट का आखिरी पॉइंट है, है अभिप्रेरणा, अर्थ अधिगमकर्ता को प्रेरित करने की प्रभावशाली विधियां, motivation, meaning and technique of enhancing learners motivations, यानी कि जो बच्चे, जिन बच्चों को हम पढ़ाएंगे उन्हें हमें मोटिवेट कैसे करना है। तो पहले हमें पढ़ना है कि मोटिवेशंस की मीनिंग क्या होती है, टेक्निक क्या क्या है, तरीका क्या क्या है, और ये कैसे बच्चों को इन्हेंस करती है कि नई बातें सीखने में कैसे उन्हें और प्रेरित करती है। तो हमें ये पढ़ना है। सो ये रहा टोटल सेकेंड यूनिट। ओके दोस्तों, तो बात करते हैं कि हमें तीसरे यूनिट में क्या पढ़ना है। मतलब तीसरा यूनिट तो कमाल का है, बड़े मज़ेदार। पहले नाम सुन लें, इसका नाम है बुद्धि एवं व्यक्तित्व, यानी कि इंटेलिजेंस एंड पर्सनालिटी। इन दो चीज़ों के बारे में पढ़ना है। किसके बारे में? बुद्धि और व्यक्तित्व के बारे में, पर्सनालिटी के बारे में। इसमें ना टोटल यूनिवर्सिटी के सिलेबस में टोटल चार पॉइंट मेंशन है, इन चार चीज़ों के बारे में पढ़ना है। पहला है कि बुद्धि की अवधारणा एवं मापन, मतलब कि बुद्धि की अवधारणा क्या है, इसका मापन क्या है। Concept, concept of intelligence and its measurement, यानी कि बुद्धि की अवधारणा और इसका मापन कैसे करते हैं। पता है कई टाइप्स के बच्चे होते हैं, कुछ मंद बुद्धि होते हैं, तीव्र बुद्धि होते हैं, कुछ काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं। तो किसको कैसे पढ़ाना है, इस सब चीज़ों के बारे में पढ़ना है। इस यूनिट का जो दूसरा टॉपिक है बुद्धि के कारक के सिद्धांत, थियरी ऑफ इंटेलिजेंस, यानी कि कुछ साइकोलॉजिस्ट रहे हैं, उन्होंने कुछ थियरी दी है, कुछ सिद्धांत बताए हैं, किसके बारे में? बुद्धि के बारे में, इंटेलिजेंस के बारे में। तो उस चीज़ों को हमें पढ़ना है, ठीक है। और इस यूनिट का तीसरा टॉपिक है मानकीकृत बुद्धि प्रशिक्षण के प्रयोग, use of standards theory of intelligence, यानी कि एक स्टैंडर्ड्स इंटेलिजेंस थ्योरी बनाई गई है, मानकीकृत एक बुद्धि की सिद्धांत बनाई गई है, उसका अनुप्रयोग करना है, उसी के बारे में हमें जज करना है। यानी कि एक स्टैंडर्ड कॉन्सेप्ट बनाया गया है कि अगर इसको कोई फुलफिल करता है तो उसकी इंटेलिजेंस अच्छी है, अगर कोई इसको फुलफिल नहीं करता है तो वो मीन उसकी इंटेलिजेंस थोड़ी सी कम है, या फिर उसी के हिसाब से हमें एक दूसरे को जज करना है, तो उसके अनुप्रयोग हमें पढ़ना है। ओके, तो इस यूनिट का सबसे आखिरी पॉइंट है, आखिरी टॉपिक है, पॉइंट है, वह है व्यक्तित्व की अवधारणा एवं इनका मापन, concept of personality, its theory and measurement. Guys, personality से एक चीज़ हमें ध्यान देना है कि पर्सनालिटी में हमें ये नहीं पढ़ना है जैसे कि बॉयज़ की पर्सनालिटी मतलब सिक्स पैक एप्स हो, बढ़िया बाइसेप हो, ट्राइसेप हो, तो इस ये पर्सनालिटी, या फिर लड़कियों के अच्छे डिम्पल्स हो, पोनी टेल हो, हाइट अच्छी हो, फिगर अच्छा, ये वाली पर्सनालिटी नहीं पढ़नी है। पर्सनालिटी हमें ये पढ़नी है कि जिस बच्चे को हमें पढ़ाना है ना, उनकी, उनका व्यक्तित्व कैसा है, उनका स्वभाव कैसा है, क्या वो उत्तेजित हो जाते हैं, उन वो पेशेंस रखने वाले हैं, धैर्य रखने वाले हैं। तो जिन बच्चों को पढ़ाना है ना, पर्सनालिटी, उस पर्सनालिटी के बारे में बात कर पढ़ना है हमें कि उनकी पर्सनालिटी होती कैसी है और कैसे बच्चों को कैसे पढ़ाना है, हमें ये चीज़ें पढ़ना है, ठीक है। तो ये था हमारा तीसरा यूनिट। आइए देखते हैं कि चौथे यूनिट में हमें क्या क्या पढ़ना है, ठीक है।
ठीक है। तो चलो देखते हैं कि चौथे यूनिट में हमें क्या पढ़ना है। पता है मतलब ना अभी टाइम बताऊँ ना तो रात के दो बज रहे हैं, ठीक है। रात के दो बजे मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ और इस समय बस दो ही आवाज़ें आ रही हैं। कौन? एक मेरी आवाज़ और दूसरा स्ट्रीट डॉग्स की भौं भौं वाली, ठीक है। तो but still I still I will keep continue to make this videos for you guys. चलो देखते हैं क्या है चौथे यूनिट में, फिर उसके बाद हम बातें करेंगे, ठीक है। तो चौथे यूनिट की बात कर लेते हैं, चौथे यूनिट में क्या है। ओके सो ओके दोस्तों, चौथे यूनिट का नाम है मानसिक स्वास्थ्य एवं समायोजन, मेंटल हेल्थ एंड एडजस्टमेंट, यानी कि मेंटली हेल्थी और इसके बारे में पढ़ना है। पता है कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना जो बॉडी से तो ठीक होते हैं बट वो दिमाग से इतना काम नहीं कर पाता, उनका दिमाग इतना वर्क नहीं कर पाता, उन्हें कोई चीज़ें बार बार बतानी पड़ती है, एक चीज़ को कई बार समझाना पड़ता है, मतलब मेंटली थोड़े से डिसेबल होते हैं। तो उन बच्चों के साथ कैसे डील करना है इस चीज़ के बारे में हमें पढ़ाया जाएगा। गाइस इसमें जो पहला टॉपिक है ना, मानसिक रूप से स्वस्थ बालकों की विशेषताएं, the characteristics of mentally healthy students, यानी कि क्या विशेषताएं भाई, कैसे बच्चों को हम कहेंगे कि वो मेंटली हेल्थी हैं, वो मानसिक रूप से स्वस्थ हैं, तो उनकी विशेषताएं क्या होती हैं, ये पढ़ना है। इस यूनिट का दूसरा टॉपिक है, दूसरा टॉपिक है मानसिक स्वास्थ्य के सिद्धांत, थियरी ऑफ मेंटली हेल्थ। तीसरा पॉइंट है समायोजन की समस्या है, मतलब एडजस्टमेंट एंड मेडल एडजस्टमेंट, यानी कि जो लोग ठीक से नहीं समझ पा रहे उन्हें कैसे समझाना है। तो चौथा पॉइंट है अधिगमकर्ता की व्यवहारिक समस्याएं, बिहेवियर प्रॉब्लम ऑफ लर्नर, कि नो अपने व्यवहार से वो क्या क्या समस्याएं होती है वो। इस यूनिट का पांचवा पॉइंट है समायोजन विधियां, एडजस्टमेंट मैकेनिज्म, कि हम सारी चीज़ों को कैसे समायोजित करेंगे, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें पढ़ना है। ओके सो ओके दोस्तों, बात कर लेते हैं पांचवी यूनिट्स की, यानी कि आखिरी यूनिट्स की। आखिरी यूनिट का नाम है अधिगमकर्ता से संबंधित अवबोधात्मक तत्व, understanding the issue related to the learners. इसमें ये छोटा सा टॉपिक है लेकिन बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक है, ठीक है। इसमें टोटल तीन पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट का नाम है व्यक्तिगत विभिन्नताएं, इंडिविजुअल डिफरेंस, जैसे कि जो बच्चों को हमें पढ़ाना है उनकी ना कुछ इंडिविजुअल डिफरेंस होंगी, व्यक्तिगत विभिन्नताएं होंगी। जैसे सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते, कुछ बच्चे जल्दी समझ जाते हैं, कुछ बच्चे कितना भी समझाओ वो समझ नहीं पाते, कुछ बच्चे मुश्किल से समझते हैं। तो इंडिविजुअल डिफरेंस होता है बच्चों के बीच में, तो वो डिफरेंस क्या क्या होता है, उनको कैसे झेलना है, I am so sorry to say you, झेलना मतलब उनको कैसे पढ़ाना है। अब भाई बन जाओ टीचर, फिर तो झेलना ही पड़ेगा। अब तक हमें झेल रहे थे हमारे टीचर, अब हमें झेलना पड़ेगा जब हम टीचर बन जाएंगे। तो इट्स नॉट अबाउट झेलना, but something you know we have to do struggle, हमें कुछ स्ट्रगल करना है। हाय स्ट्रगल कितना अच्छा सा लगता है ना, और झेलना, सॉरी सॉरी। तो उन्हें कैसे पढ़ाना है। uh, दूसरा टॉपिक है अधिगमकर्ता पर परिवार एवं समुदाय का प्रभाव, यानी कि कि जो लर्नर्स हैं ना उनके ऊपर फैमिलीज और कम्युनिटी का क्या प्रभाव पड़ता है, अच्छा, अक्सर होता है ना जिसकी फैमिलीज़ में पढ़े लिखे लोग होते हैं उनके बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं, या फिर वो कम्युनिटी, वो समुदाय जहाँ पे अच्छे लोग रहते हैं, अ, सरकारी जॉब्स वाले रहते हैं ना, I S P C S, तो उनके वहाँ के बच्चे इंटेलिजेंट होते हैं, वो बातें जल्दी समझ पाते हैं। तो ये भी इम्पैक्ट करता है, ये भी प्रभाव पड़ता है, तो इसके बारे में हमें पढ़ना है। तो आखिरी यूनिट का आखिरी पॉइंट सिलेबस में ये दिया गया है, अपवादात्मक यानी कि एक्सेप्शनल लर्नर्स। कुछ लर्नर्स सच में इंटरव्यू मतलब बिल्कुल अपवाद होते हैं, वो एक्सेप्शन होते हैं, वो अपनी ज़िंदगी से ही जिएंगे भाई, तुम जितना भी समझा लो वो कभी-कभी तुरंत समझ जाएंगे और कभी-कभी तो एक्सेप्शनल लर्नर्स भी होते हैं, तो उनके बारे में भी हमें पढ़ना है। I really wish कि जो मेरे दोस्त है ना, मेरे जो क्लासमेट है ना एम जी एस महाविद्यालय वाले, जब तुम टीचर बनोगे I wish कि तुम्हें ना अपवादात्मक ही लर्नर्स मिले, जो जितने भी स्टूडेंट मिले ना वो सारे एक्सेप्शनल ही मिले, तुम चाहे उन्हें लाख समझाओ लाख समझाओ वो समझे ना, वो तो खैर वो तो बात की बात है। तो ये रहे टोटल पाँच यूनिट गाइस। इस पाँच यूनिट्स में हमें ये ये चीज़ें पढ़नी है, मैंने सब कुछ बता दिया। Okay, so well thank you so much guys. I hope कि मैंने अच्छे से आपको समझाया इस वीडियो को। I hope कि सिलेबस समझ में आ गई होगी। तो पहले सिलेबस जान लेते हैं, फिर वन बाय वन एक एक यूनिट्स पे वीडियोस बनाएंगे और उस पर डिस्कस करेंगे। ठीक है दोस्तों, मैं भी खुद एक स्टूडेंट हूँ, जो चीज़ें मैं पढ़ता हूँ, जो चीज़ें मुझे समझ में आती है, मैं कोशिश करता हूँ, मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं आपके साथ शेयर कर लूँ। इससे दो फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा ये है कि मुझे वो चीज़ें और क्लियर हो जाती हैं, मुझे वो चीज़ें और याद हो जाती हैं, और दूसरा ये कि बात आप तक पहुँच जाती है। तो मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ वो इस मकसद से नहीं बनाता कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, वो मैं इस मकसद से बनाता हूँ कि मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, मैं और सीख रहा हूँ। ठीक है, और मुझे खुशी होगी अगर आप मेरे चैनल के साथ जुड़ेंगे, इसे लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। पता है रात के दो बजे मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ, दो बजे एट मिड नाइट। फिनिश करते हैं इस वीडियो को। Thank you so much for watching, I hope you enjoyed it and don't forget to like and subscribe. So good night, सब बखैर, शुभ रात्रि, bye bye, see you in the next video. जय हिंद।